Hi everyone, welcome back to Mr Smart Technical. आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि coindcx से हम कोई भी क्रिप्टो को सेल करके और जो पैसा है उसे बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करें। पीछे मैंने एक वीडियो में आपको बताया था कि coindcx में account कैसे बनाएं, केवाईसी कैसे करें और कोई भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कैसे करें। और coindcx में एक ऑफर भी चल रखा है जिसमें अगर आप किसी फ्रेंड को रेफर करते हो पर रेफर आपको तीन सौ रुपये का इथेरियम मिलता है। साथ ही में आपने अभी तक coindcx पे अकाउंट नहीं क्रिएट कर रखा तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा। अगर आप वहां से इंस्टॉल करते हो और अपना केवाईसी कंप्लीट करके फर्स्ट सौ रुपये का इथेरियम परचेज करते हो फिर कोई भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट करते हो तो सौ रुपये का इथेरियम आपको फ्री में मिल जाता है। साथ ही में जब भी आप अपने फ्रेंड को रेफर करते हो, सेम काम उससे भी करवाते हो तो पर रेफर आपको तीन सौ रुपये का इथेरियम मिलने वाला है। तो ऑफर भी एकदम कमाल का है। तो अगर आपको जानना है कि कैसे हम coindcx में अकाउंट क्रिएट करते हैं, केवाईसी करते हैं, साथ ही में क्रिप्टो को कैसे परचेज करते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, फुल वीडियो आप वॉच कर सकते हो। बट इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अगर हमने coindcx में कोई भी क्रिप्टो यहाँ पे इन्वेस्ट कर रखा है क्रिप्टो में, तो हम उसे सेल कैसे कर सकते हैं, साथ ही में उस पैसे को बैंक में कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। तो पूरा स्टेप वाइज स्टेप हम यहाँ पे जानने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखना। साथ ही में इस वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि नेक्स्ट जब भी कोई वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल सके। सो गाइस, सबसे पहले हम coindcx app को ओपन कर लेते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आपने coindcx पे अकाउंट नहीं बना रखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां से अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। फर्स्ट सौ रुपये का अगर आप कोई क्रिप्टो परचेज करते हो तो आपको सौ रुपये का यहाँ पे क्रिप्टो फ्री में मिल जाता है। ज़्यादा जानकारी के लिए हमारा वो वीडियो देख सकते हो जिन जिसमें मैंने आपको पूरा step by step complete process बताया है। तो अब हम यहाँ पे coindcx app को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद हमारे सामने ऐसा कुछ इंटरफेस होगा। माई इन्वेस्टमेंट पे क्लिक करूंगा तो जितना भी क्रिप्टो मेरे पास पड़ा है वो दिखा देगा, जो कि छह सौ पंद्रह रुपये का है। रिटर्न भी यहाँ पे छह सौ पंद्रह रुपये यहाँ पे दिखा रखा है, जो कि मेरे को यहाँ पे रेफर एंड अर्न में यहाँ पे मिला था। तो हम इसे ही सेल करके बैंक में ट्रांसफ़र करने वाले हैं। अगर आपने परचेज कर रखा है, कैसे सेल करना है, कैसे बैंक में ट्रांसफ़र करना है, पूरा प्रोसेस हम यहाँ पे जानेंगे। तो सबसे पहले जो भी क्रिप्टो आपने ले रखा है वो यहाँ पे सेल करना है। तो मैंने यहाँ पे इथेरियम है, मतलब मेरे को यहाँ पे इथेरियम मिला हुआ है, तो इस पर हम क्लिक करते हैं। जैसे ही हम इथेरियम पे क्लिक किए हैं तो हमारे सामने ऐसा कुछ इंटरफेस है। आप देख सकते हो छह सौ पंद्रह, छह सौ पंद्रह यहाँ पे दिखा रखा है। करंट बाइंग प्राइस यहाँ पे दिखा रखा है। नीचे आप देख सकते हो बाय मोर और सेल का यहाँ पे ऑप्शन है। तो हमें सेल करना है, अगर आपको और परचेज करना है तो बाय मोर पे जाके परचेज कर सकते हो। तो हमें सेल करना है तो सेल पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो सेलिंग प्राइस यहाँ पे दिखा रखा है और हमारे पास कितना इथेरियम पड़ा है वो भी यहाँ पे दिखा रखा है। तो हमारे को जो जितना भी इथेरियम पड़ा है सारा सेल करना है। तो हम यहाँ पे इंटर कर लेते हैं zero point double zero two six seven.
तो मैंने यहाँ पे इंटर कर लिया है जो कि 613.41 यहाँ पे रुपीज़ दिखा रखा है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने इथेरियम जितना भी था वो इंटर कर लिया है, इसका प्राइस यहाँ पे दिखा दिया है। नीचे यहाँ पे देख सकते हो you get 612 यहाँ पे दिखा रखा है जो कि 0.2% यहाँ पे फीस कट के दिखा रखा है। स्वाइप टू सेल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे जो इथेरियम है वो सेल हो जाएगा और पैसा है वो इथेरियम के वॉलेट में आ जाएगा। बाद में हम बैंक में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे स्वाइप कर देते हैं। आप देख सकते हो इथेरियम हमने यहाँ पे सेल कर लिया, जो फीस वगैरह काट के 611.37 पैसे हमें यहाँ पे मिले हैं। तो डन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे डन पे क्लिक करेंगे बैक आएंगे तो यहाँ पे अकाउंट पे हमें क्लिक करना है। अकाउंट पे क्लिक करेंगे, अवेलेबल टू इन्वेस्ट दिखा रखा है, तो जो पैसा हमने यहाँ पे सेल किया था इथेरियम वो यहाँ पे इसके वॉलेट में यहाँ पे दिखा दिया है। अब हमें इसे बैंक में ट्रांसफ़र करना है तो अब हम इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो ऐड फंड और विड्रॉल का ऑप्शन आ रखा है। अगर आपको और यहाँ पे ऐड करना है कर सकते हो, बट हमें तो बैंक में ट्रांसफ़र करना है तो विड्रॉल फंड पे क्लिक करते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे फिर से यहाँ पे नेक्स्ट पेज ओपन होगा। थोड़ा सा हम यहाँ पे वेट कर लेते हैं। आप देख सकते हो withdraw INR to bank account दिखा रखा है, 611.36 पैसे यहाँ पे दिखा रखा है। जो पेटीएम का अकाउंट मैंने यहाँ पे ऐड कर रखा था वो भी यहाँ पे दिखा रखा है। कितना यहाँ पे बैंक में ट्रांसफ़र करना है वो हमें यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो मेरे को यहाँ पे 100% अमाउंट करना है तो इस पर क्लिक कर देते हैं। वेरीफाई पे क्लिक करते हैं। अगर आपको इससे आधा अमाउंट बैंक में ट्रांसफ़र करना है 50% कर सकते हो, 25 कर सकते हो, 75 कर सकते हो। मेरे को पूरा करना है, 100% कर दिया। वेरीफाई पे क्लिक करते हैं। जैसे वेरीफाई पे क्लिक करेंगे एक ओटीपी आएगा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे। ओटीपी हमें यहाँ पे इंटर करना है। ओटीपी हमारा यहाँ पे आ चुका है। कॉपी करते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर दिया और कंफर्म विड्रॉल पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे विड्रॉल रिक्वेस्ट लग चुका है। थोड़ी सी देर में जो पैसा है हमारे बैंक में अकाउंट में आ जाएगा और एसएमएस भी आ जाएगा। बट यहाँ पे टाइम चौबीस घंटे का दिखाता है, बट मैंने 3-4 बार पहले भी किया था, तुरंत ही बैंक में ट्रांसफ़र हो जाता है। आप देख सकते हो जो पैसा है तुरंत ही यहाँ पे बैंक में आ चुका है। तो इस प्रकार आप अपने coindcx अकाउंट से जो पैसा है, जो भी क्रिप्टो आपने परचेज कर रखा है वो सेल करके बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो। सो गाइस, अगर आपने coindcx पे अकाउंट नहीं बना रखा है तो एकदम अच्छा एप्लीकेशन है जिसमें आप क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर सकते हो। अगर आप क्रिप्टो में इन्वेस्ट नहीं करना चाहो तो भी आप इस ऐप को जब भी पहली बार साइन अप करोगे तो आपको यहाँ पे साइन अप बोनस सौ रुपये का इथेरियम मिल जाएगा, जिसे आप बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। साथ ही में यहाँ पे अगर आप अपने फ्रेंड को रेफर कर देते हो तो पर रेफर आपको तीन सौ रुपये का इथेरियम मिलने वाला है। और मिनिमम विड्रॉल अमाउंट यहाँ पे पाँच सौ रुपये है। जब भी पाँच सौ रुपये से ज़्यादा हो जाएंगे आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। फिर पाँच सौ से कम है तो आप एक बार और ऐड मनी करके पाँच सौ रुपये कर लो मिनिमम, उसके बाद आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां से आपको इंस्टॉल कर लेना है और मेरे उस वीडियोज़ को देख के आप इसे वेरीफाई कर सकते हो, फंड ऐड करके इथेरियम परचेज कर सकते हो। तो नेक्स्ट डे आपको सौ रुपये का इथेरियम मिल जाएगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जल्दी से डाउनलोड कीजिए। अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपको कुछ समझ ना आए तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो या फिर टेलीग्राम में पूछ सकते हो या फिर मेरे को इंस्टाग्राम में पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम और टेलीग्राम दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना ताकि नेक्स्ट जब भी कोई वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल सके। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।